नमस्कार आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है आज मैं आप लोगों के साथ डिजाइनर बेबी कोट बनाने का टेकनीक सेयर करने जा रही हूँ मैंने इसे फुल लेंद में बनाया है जिससे ये बिलकुल ट्रेंज कोट की तरह लगता है आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा बड़ा या छोटा कर सकते हैं दिखने में ये बहुत ही प्यारा लगता है और उतना ही आसान भी है इसे बनाना मैं यहाँ पर एक से डेर साल के बच्चे के लिए आपको ये डिजाइन बताने जा रहे हूँ आप किसी भी साइज का इस मेथर्ड से बना सकते हैं आपको बस मेजर्मेंट के अकॉर्डिंग उतने फंदे लेने होंगे तो चलिए इसी के साथ सीखते हैं इसे बनाना इस स्वेटर को बनाने के लिए जो मेटरियल लगेंगे उसमें 200 ग्राम बेबी उन और नो नुमबर का निदिल और एक सुई की आवसकता होगे सबसे पहले बैक पार्ट बनाएंगे बैक पार्ट में मैंने 79 फंदे लिए हैं यह साइज एक से डेर साल तक के बच्चे को आराम से आ जाएगा 79 फंदे डालने के बाद एक उल्टा और एक सीधा इस तरह से दो स्लाई तक बुनेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे फिर से सीधा बुनेंगे धागा अपनी तरफ लेंगे और उल्टा बुनेंगे इसी तरह से एक उल्टा और एक सीधा बुनते हुए ये पूरी स्लाइब बुन लेंगे रॉंग साइट से भी एक सीधा एक उल्टा बुनते हुए पुड़ा कर लेंगे इस तरह से देखिए ये दो स्लाइब पुड़ा हो चुका है एक सिधा एक उल्टा बुनते हुए, अब इसके उपर में ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ लेंगे, अब यहां पे सभी फंदों को उल्टा बुनना है, दोनों तरफ से सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे, केवल ये किनारे का फंदा है, इसे सिधा उसके बाद फिर सभी फंदों को उल्टा बुनना हैं और केबल किनारे फंदे को सीधा बुनना है इस तरह से देखिे यह सभी फंदे को उल्टा बुन लेंगे यहाँ पर देखि यह जो गार्णड एषह ट्रीज की लाइन देख रही इसी तरह की पांच स्लाईने यानी 10 स्लाई बुले एंगे एक और तीन चार पांच ये दस लाई बुलने के बाद ये पांच स्लाईने दिख रही हैं जब पुरिर हो जाएंगे उसके पहला फनदा उतार लेंगे और दो फंदे का एक उल्टा फंदा बुनेंगे इसी तरह से दोनों किनारे दो फंदे का एक फंदा घटाएंगे और बीच के फंदे को उल्टा बुनेंगे किनारे में देखिए जब तीन फंदे रह जाएंगे तब इन दो फंदों को मिला करके एक उल्टा फंदा बुन लेंगे और फिर किनारे वाले फंदे को सीधा बुनेंगे इसके बाद फिर 10 लाई तक इसी तरह से दोनों तरफ से उल्टा बुनेंगे फिर 10 लाई के बाद दोनों तरफ एक एक फंदे घटा लेंगे इस तरह से फंदे को घटाते हुए हर 10 लाई के बाद एक एक फंदा दोनों तरफ से घटाएंगे इसी तरह से घटाते हुए 26 cm तक बुन लेंगे इसमें 12 से 14 फंदे तक घटा लेंगे जब लंबाई पूड़ा हो जाएगी यानि 26 cm तक इसे बुन लेंगे फिर कैसे बनाया जाएगा ये मैं आपनों को बताऊंगे यहां देखिए ये 26 cm तक पूड़ा हो चुका है इसे आप इस तरह से भी काउंट करके आपको दिखा रहे हैं इसमें मैंने 44 रोज बनाया है इस तरह से ये 44 रोज पूड़ा हो चुका है दोनों तरफ साथ साथ फंदे मैंने घटाए है अब रिवे स्टीच बनाएंगे इसके उपर में उसके बाद आर्म होल की कटिंग करेंगे इसमें 65 फंदे हैं दोनों तरफ दो दो फंदे घटाने हैं देखिए किस तरह से घटाएंगे यहां पर पहला फंदा उतार लेंगे उसके बाद दो फंदे का एक फंदा करेंगे, फंदा घट चुका है, फिर इसे देखिए एक स्लाई नीचे जा करके सीधा बुनेंगे, धागा आपनी तरफ लेंगे, फिर दो फंदे का एक फंदा करेंगे, इस तरह से यहाँ पर दो फंदा घट चुका है, फिर एक स्लाई न नीचे जाकर के सीधा बुनेंगे, फंदा गिरा देंगे, धागा अपनी तरफ, उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर एक स्लाई नीचे स्लाई डालेंगे, ये बीच में, और सीधा बुन लेंगे, इस फंदे को गिरा देंगे, धागा अपनी तरफ, एक उल्ट फंदा बूंदा जैसे नॉर्मणल फंदा बुंते हुँआ उसी तरह बुंएंगे, सीधा बुंदा जब भी बुंदा तो एक स्लाई नीचे जागर के सीधा बुंदेंगे। फिर एक उल्टा इसी तरह से पूरी स्लाइ बून लेंगे जब 6 फंदे इससाइट बच जाएंगे उसके बाद फिर यहाँ पर भी 2 फंदे घटाएंगे यहां देखिए 6 फंदे बचे हैं, दो फंदे का एक उल्टा फंदा, फिर से यहां पर देखिए इसे सिधा बुनेंगे, फिर दो फंदे का एक उल्टा फंदा करेंगे, दागा पीछे करेंगे, इस तरह से यहां पर दो फंदे इधर घट चुके हैं, और दो फंदे उस साइड, अब किनारे का फंदा सिधा बुनेंगे, इस तरह से सिधा बुनेंगे, फिर उल्टा बुनेंगे, दागा पीछे करेंगे, एक उल्टा बुनेंगे, नॉर्मली जैसे बुनते हैं, फिर एक उल्टा बुनेंगे, फिर उल्टा फंदा बुनेंगे, इसी तरह से ये टू रोज मैंने बनाया हैं, इस तरह से 16 रोज बना लेंगे, उसके बाद आर्म होल की कटिंग करेंगे, यहां देखिए 16 रोज पुड़ा हो चुका है, लगबग ये 4 सेंटिमीटर है, यदि आप इससे बड़ा साइज का बनायेंगे, तो 16 रोज के बजाए 20 रोज बना लेंगे, उसके बाद आर्म होल की कटिंग करेंगे, आर्म होल की कटिंग में दोनों तरफ फंदे घटाएंगे, इधर भी 4, फिर 2, फिर 1 फंदे घटाएंगे, इस तरफ भी 4, 2 और फिर 1 फंदे घटा लेंगे, पहले 4 फिर फंदा उतार लेंगे, फिर उल्टा बूनेंगे, फंदा को उपर से गिरा देंगे, एक फंदा घड़ चुका है। बून्ते हैं उसी तरह से बूनेंगे बीज के फन देखोश देखिए फिर से उल्टा बूनेंगे नौन्मली की बूनेंगे फिर उल्टा बूनेंगे एक स्लाई नीचे सिधा बूनेंगे ये चार फंदे घट चुके हैं अब देखिए इस तरब भी चार फंदे घटाने हैं ये फंदा सीधा है इससे सीधा बुन लेंगे फिर फंदा को उपर से गिरा देंगे उल्टा बुनेंगे फंदा उपर से गिरा देंगे फंदा पीछे करेंगे फिर सीधा बुनेंगे फंदा गिरा देंगे फिर उल्टा बुनेंगे और फंदे को गिरा देंगे इस तरह से चार फंदे इधर भी घट चुके हैं अब जैसे सीधा उल्टा बुनते हैं उसी तरह से बुनेंगे, उल्टा बुनेंगे, एक स्लाइड, नीचे स्लाइड डालेंगे, और सिधा बुनेंगे, फंदा गिराएंगे, फिर उल्टा बुनेंगे, इसी तरह से बुनते हुए, सभी फंदों को बुन लेंगे, किनारे के फंदे को उतार लेंगे, यह किनारे का फंदा है इसे उतार लेना है बुनना नहीं है यहाँ देखिए इस फंदे को मैंने उतार लिया अब दो फंदे घटाने हैं इस फंदे को भी उतार लेंगे और ये फंदा दोनों को उतार लेंगे और उपर से गिरा देंगे उसके बाद सीधा बुनेंगे और एक और फंदा घटा लेंगे इस तरह से दो फंदा घट जाएगा उसके बाद फिर एक उल्टा और एक सीधा जहां सीधा है वहां सीधा बुनेंगे जैसे बुनते हैं उसी तरह से फिर उल्टा बुनेंगे एक सलाई नीचे सलाई डालेंगे सिधा बुनेंगे इसी तरह से बुनते हुए यह पूरी स्लाइब बुन लेंगे किनारे के फंदे को फिर उतार लेंगे इस फंदे को फिर उतार लेना है इसके बाद दो फंदे इधर भी घटाएंगे इस तरह से देखिए यह फंदे उतार लेंगे स्लाइ टर्ण कर लेंगे उसके बाद फिर दोनु फंदों को उतारेंगे उपर से इस फंदे को गिरा देंगे फिर उल्टा बुनेंगे इस फंदे को उपर से गिरा देंगे ये दो फंदे घड़ चुके हैं आप जहाँ उल्टा है वहाँ उल्टा और जहाँ सीधा है वहाँ सीधा बुनेंगे फिर किनारे के फंदे को उतार लेना है यहाँ देखिए ये किनारे के फंदे को मैंने उतार लिया था अब इन दोनों फंदों को इस तरह से उतार लेंगे और फंदा गिरा लेंगे अब एक फंदा घड़ चुका है और यहाँ पर चार दो और एक इस तरह से साथ फंदे एक तरफ घड़ चुके हैं फिर पूरी स्लाइड जैसे भूनते हैं, उसी तरह से भूनेंगे और उस तरह भी एक फंदे घटा लेंगे यहाँ भी देखिए, इस फंदे को मैंने उतार लिया था, अब इन दोनों फंदों को उपर से इस तरह से गिरा देंगे उसके बाद जैसे बुनते हैं एक उल्टा और एक सिधा इसी तरह से बुनते हुए 12 cm तक बुन लेंगे अब फंदे को घटाना या बढ़ाना नहीं है इधर भी देखिए 4, 2 और 1 फंदे घट चुके हैं इस तरह भी 4, 2 और 1 फंदे यानि 7-7, 14 फंदे घट चुके हैं यह जब 12 cm तक बना लेंगे यहां देखिए यह 12 cm तक पुरा हो चुका है इसमें 47 फंदे हैं 12 फंदे इधर रखेंगे कंदे में और 12 फंदे उस तरह बीच में 23 फंदे बंद कर देंगे पहले 12 फंदे बुन लेते हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12 यह 12 फंदे मैंने बुन लिये हैं अब इसके बाद जो 23 फंदे हैं इसे 2 फंदे का 1 फंदा करते हुए घटा लेंगे बंद कर देंगे फिर से स्लाई पे फंदे को डालेंगे और दो फंदे का 1 फंदा फिर से स्लाई पे फंदे को डालेंगे और दो फंदे का 1 फंदा इसी तरह से घटा बंद करते हुए 23 फंदे को बंद कर देंगे उसके बाद जो 12 फंदे बचेंगे उसे भी भून लेंगे ये देखे दो, चार, छे, आठ, दस, ग्यारा, बारा ये बारा फंदे हो गया है, अब इन सभी फंदों को भून लेना है एक उल्टा और एक सीधा भूनते हुए पूरा कर लेंगे इस तरह से ये बैक पार्ट पूरा हो चुका है इसमें देखिए, बारा फंदे मैंने कंधे में इधार ड़ाले, बारा फंदे इधार और बीच के फंदे को दो काई करते हुए बंद कर दिया है अब ये बैक पार्ट पूरा हो चुका है फ्रंट पार्ट अब बनाएंगे फ्रंट पार्ट में मैंने 46 पंदे लिये हैं इसे भी एक उल्टा और एक सीधा बुनते हुए दो स्लाई तक बना लेंगे एक उल्टा और एक सीधा फिर उल्टा बुनेंगे सीधा बुनेंगे उल्टा बुनेंगे फिर से सीधा बुनेंगे इसी तरह से बुनते हुए दो स्लाई तक बुन लेंगे ये देखिए ये दो स्लाई पूरा हो चुका है इसके बाद जैसे बैक पार्ट में दस स्लाई तक दोनों तरफ से उल्टा बुने थे उसी तरह से front part में भी 10 लाई तक दोनों तरफ से उल्टा ही बुनेंगे ये दिखिए ये back part में दोनों तरफ मैंने एक एक फंदे 10 लाई के बाद घटाये थे ये 5 लाई जब पूरा हो गया 5 लाई जब पूरी हो गए तो दोनों तरफ एक एक फंदे घटाये थे इसमें मैंने साथ फंदे एक तरफ घटाये थे उसी तरह से front part में भी 7 पंदे घटाये थे 10 लाई बुननें के बाद फंदे एक तरफ ही घटाये एक तरफ फंदे नहीं होटाएंगे उसके बाद यह 16 स्लाई का जब 44 रोज पूरा हो जाएगा तब 16 रोज रिवेस्टिस का बनाएंगे देखिए यहाँ इसे भी मैंने 44 रोज पूरा कर लिया है यह बटन पट्टी का साइड है इधर मैंने फंदे नहीं घटाया है और इस साइड साथ फंदे मैंने हर 10 स्लाई के बाद एक फंदे घटाते हुए पूरा कर लिया है इसमें 39 फंदे हैं दो फंदे इस तरफ घटा लेंगे और यह बटन पट्टी का साइड है इधर एक फंदे घटाएंगे पहला फंदा उतारने के बाद दो फंदे का एक उलटा फंदा भुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे एक स्लाई नीचे सीधा भुनेंगे फिर उल्टा बुनेंगे फिर से सीधा बुनेंगे इसी तरह से ये पूरी स्लाई बुन लेंगे जब 6 फंदे रह जाएंगे तब 2 फंदे उस तरब भी बंद कर देंगे घटा लेंगे यहां देखिए 6 फंदे बचे है दो फंदे का एक उल्टा फंदा बुनेंगे फिर जैसे सीधा बुनते हैं एक स्लाई नीचे सीधा बुनेंगे फिर दो फंदे का एक उल्टा फंदा इस तरह से यहां पे दो फंदे घट गया एक फंदा इस तरफ और दो फंदे यहाँ पर यह सीधा बुनेंगे और फिर से उल्टा बुन लेंगे पहला फंदा उतारेंगे उल्टा बुनेंगे फिर से सीधा बुनेंगे एक स्लाइड नीचे स्लाइड डालेंगे और सीधा बुनेंगे फिर उल्टा बुनेंगे 16 रो इसे इसी तरह से बुनेंगे यह टू रोज पुड़ा हो चुका है यह देखिए 16 रो मैंने बना लिया है लवक 4 सेंटीमीटर यह पुड़ा हो चुका है अब इस तरफ यह बटन पट्टी का साइड है और इस तरफ मैंने फंदे घटाए हैं तो यहां पर आर्म होल की कटिंग करेंगे अर्म होल की कटिंग में देखिए चार फंदे पहले घटाएंगे जैसे बैक पार्क में घटाए थें दो फंदे का एक फंदा करेंगे फिर धागा आगे करेंगे उल्टा बुनेंगे फंदा गिला देंगे, दो फंदे घट चुके हैं, सीधा भूनेंगे, तीन फंदे, इस तरह से घट चुके हैं, फिर उल्टा भूनेंगे, और एक और फंदे घटा देंगे, इस तरह से चार फंदे घट जाएंगे, उसके बाद जैसे सीधा और उल्टा भूनते हैं, उसी तरह से भूनेंगे, एक स्लाई नीचे स्लाई डालेंगे, सीधा भूनेंगे, फिर उल्टा भूनेंगे, फिर से एक स्लाई नीचे स्लाई डालेंगे, और सीधा भूनेंगे, फिर उल्टा बुनेंगे इसी तरह से ये पुरी स्लाई बुन लेंगे पुरी स्लाई बुनने के बाद रॉंक साइट से भी सभी फंदों को बुन लेंगे और इस किनारे के फंदे को केवल उतार लेंगे यहां देखिए इस फंदे को मैंने उतार लिया है अब इन दोनों फंदों को बुनेंगे लटा बुनेंगे एक स्लाइड डालेंगे सिधा बुनेंगे फिर से उल्टा बुनेंगे इसी तरह से पुरी स्लाइड बुनेंगे रॉंग साइट से फिर इस किनारे के फंदे को उतार लेंगे तो चार और दो फंदे घड़ चुके हैं नेक्स्ट स्लाई में एक फंदे घटाएंगे यहां देखिए इस फंदे को मैंने उतार लिया अब यहां पे इन दोरों फंदों को फिर राइट नीडिल पर डालेंगे औ और एक फंदा घटा देंगे, पहले चार फिर दो और फिर एक फंदे घट चुके हैं, अब जैसे उल्टा और सीधा भूनते हैं, उसी तरह से भूनते हुए, पाथ सेंटीमीटर तर भून लेंगे, उसके बाद गला घटाएंगे, यह देखिए, यह पाथ सेंटीमीटर यहाँ पर पूरा हो चुका है, अब गला घटाएंगे, गला में सबसे पहले आठ फंदे घटाएंगे, सीधा भूनेंगे और फंदा को उपर से गिरा देंगे, फिर से धागा अपनी तरफ लेंगे, उल्टा भूनेंगे, फंदा को उपर से गिरा देंगे, दो फंदे घट चुके हैं, सीधा भूनेंगे, फंदा उपर से गिराएंगे, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ फंदे घट चुके हैं, उसके बाद जैसे बूनते हैं, उसी तरह से ये स्लाई को पूरा करेंगे, रॉंग साइड से भी, सभी फंदों को बून लेंगे, केवल किनारे के फंदे को उतार लेंगे, इसे इस तरह से उतार लेंगे, अब आठ के बाद चार फंदे घटाएंगे, इन दोनों फंदों को स्लाई पे डालेंगे, फंदा उपर से गिरा देंगे, उसके बाद उल्टा बूनेंगे, फिर से फंदा को उपर से गिरा देंगे, दो फंदे हो चुके हैं, सीधा बूनेंगे, फंदा उपर से गिराएंगे, तीन फंदा हो चुका हैं, एक और फंदा उल्टा बुनेंगे और फंदा को उपर से गिरा देंगे इस तरह से आठ फिर चार फंदे हो चुके हैं अब जैसे पूरी स्लाई बुनते हैं वैसे बुन लेंगे किनारे के फंदे को फिर उतार लेंगे आठ और चार फंदे घट चुके हैं इसके बाद फिर देखिए इन दोनों फंदो को इस तरह से गिरा देंगे एक फंदा घट चुका है फिर उल्टा बुनने के बाद फिर से फंदे को गिराएंगे तो ये दो फंदा घट जाएगा सीधा बुनेंगे और फंदा को उपर से गिरा देंगे इस तरह से आठ फिर चार उसके बाद तीन उल्टा बुनेंगे सीधा बुनेंगे जैसे बुनना है वैसे ही बुनते हुए इस लाई को भी पूरा कर लेंगे नेक्स्ट रो में फिर एक फंदे किनारे वाले फंदे को उतार लेंगे यहां पर देखिए छे आठ दस बारा चोदा फंदे हैं अभी स्लाई में एक फंदे घटाएंगे और फिर नेक्स्ट स्लाई में एक फंदा इस तरह से दो फंदे को घटा देंगे यहां देखिए इस एक फंदे को मैंने घटा दिया फिर पुरी स्लाई बुन लेंगे फिर यहां देखिए किनारे के फंदे को अतर लिये हैं दोनों फंदों को एक साथ इस तरह से घटा देंगे इसके बाद उल्टा भूनेंगे अब इसमें 12 फंदे बचे इन 12 फंदे को लंबाई पूरा होने तक आर्म की कटिंग के बाद जो लंबाई है उसे पूरा होने तक भून लेंगे बैक पार्ट के बराबर इसे भून लेना है इस तरह से देखिए ये गला घटाने के बाद ये पूरा हो चुका है 12 सेंटीमीटर एक फंदा जहां घटाए थे उसे उपर 12 सेंटीमीटर ये पूरा हो चुका है अब इसी तरह का एक और पार्ट बना लेंगे ये लेट साइड का पार्ट है इसे यहां तक एक बड़ाबर रखेंगे इसमें दो बटन होल बनाएंगे चार स्लाई बूनने के बाद रिवेष्टी चार स्लाई बुनने के बाद दो बटन होल बनाना है, यह दो फंदा या तीन फंदा जो चाह कि आप बुन लीजी उसके बाद ऐसे गाद धागे को लपेटेंगे और दो फंदे का एक फंदा करके एक बटन होल बना लेंगे फिर दस फंदा जैसे बुनते हैं वैसे ही बुनेंगे एक सिधा एक उल्टा करते हुए दस फंदा बुन लेंगे और एक बटन हूल उसके बाद फिर बना लेंगे दस फंदे हो गए अब धागा को इस तरह से स्लाई में लपेटेंगे और दो फंदे का एक फंदा बना लेंगे इस तरह से दो बटन हूल बन गया है 20 स्लाई के बाद फिर दो बटन हूल इसी के सामने में उपर में बनाएंगे यहाँ देखिए 16 स्लाई पूरा हो चुका है अब आर्म हूल की कटिंग करनी है आर्म हूल की कटिंग में पहले चार फंदे घटाएंगे एक फिर दो तीन और यह चार इस तरह से चार फंदे घटा लेंगे नेक्स्ट लाई में दो फंदे घटाएंगे और उसके बाद एक फंदे घटाएंगे जैसे राइट साइड के पार्ट में बनाए थे उसी तरह से इस साइड भी आर्म हूल की कटिंग में पहले चार फिर दो फंदे घटाएंगे यहां देखिए यह दो फंदे फिर घट गए अब फिर पूरी स्लाई बून लेंगे नेक्स स्लाई में एक फंदे घटा लेंगे उसके बाद चार दो और एक फंदे घटाने के बाद इसे गला घटाने तक बून लेंगे अब यह वी स्लाई पूरा हो चुका है उसके बाद अब इसमें बटन होल फिर बना लेंगे इसके बाद गला घटाएंगे दो फंदा जैसे बुने थे वैसे बुने के बाद धागा को सलाई मिला पेटेंगे और दो फंदे का एक फंदा बना लेंगे फिर दस फंदा बुनेंगे इसके बाद फिर वहाँ पर भी एक बटन होल बना लेंगे ठीक सामने में इसके एक और बटन होल बना लेंगे दस फंदे के बाद दस फंदा बुनने के बाद देखिए फिर उसी तरह से धागे को लपेटेंगे और दो फंदे का एक फंदा कर देंगे तो एक बटन होल यहां और एक बटन होल यहां इस तरह से दो बटन होल बन गया अब गला की लंबाई पूड़ा होने तक इससे बुन लेंगे जैसे राइट साइड के पार्ट में गला घटा थे उसी तरह से इसमें भी घटाएंगे यह देखिए यह गला घटाने तक पूरा हो चुका है अब यहाँ पर जैसे उस पार्ट में 8 फंदे घटाए थे इसमें भी बुनते हुए एक सीधा और एक उल्टा बुनते हुए 8 फंदे घटा लेंगे एक सीधा दो फंदे घटा लेंगे फिर उल्टा बुनेंगे और उपर से फंदा को उपर से गिरा देंगे फिर सीधा बुनेंगे चार फंदे हो गए उपर से गिरा देंगे फंदे को उल्टा बुनेंगे फंदा उपर से गिराएंगे पांच सीधा बुनेंगे और फिर फंदे को उपर से गिरा देंगे उल्टा बुनेंगे, फंदा उपर से गिरा देंगे, सीधा बुनेंगे, फंदे को उपर से गिरा देंगे, इस तरह से यह 8 फंदे घट चुके हैं, नेक्स्ट सलाई में, 4 फंदे घटाएंगे, अब यह पूरी सलाई बुन लेंगे, किनारे के फंदे को उतार लेंगे अब यहां पर फिर से चार फंदे घटाएंगे दोनों फंदों को इस तरह से उपर से गिरा देंगे फिर सीधा बुनेंगे फंदा उपर से गिराएंगे उल्टा बुनेंगे फंदा को उपर से गिरा देंगे फिर से सीधा बुनेंगे फंदा को उपर से गिरा देंगे इस तरह से आठ फिर चार फंदे घटाएंगे अब इसके बाद तीन फंदे घटाएंगे एक फंदा घटा दिये फिर उल्टा बुनेंगे, फंदा उपर से गिराएंगे, दो फंदे हो चुके हैं, फिर सीधा बुनेंगे, और फंदा को उपर से गिरा देंगे, इस तरह से तीन फंदे घट चुके हैं, अब फिर जैसे स्लाइब बुनते हैं, वैसे बुन रेंगे, इस में 14 फंदे बच गए अब एक एक फंदे दो स्लाई तक लगातार घटा लेंगे तो यह फिर देखिए दोनु फंदों को इस तरह से उपर से गिरा देंगे तो एक फंदा घट गया फिर नेक्स स्लाई में एक फंदा और घटा लेंगे फिर यहां पर देखिए एक और फंदे घटा लेंगे अब इसमें 12 फंदे बच गए हैं इन 12 फंदों को लंबाई पुड़ा होने तक बुन लेंगे इस तरह से यह पार्ट भी कम्पलीट हो जाएगा यह 12 फंदे हैं देखिए अब इसे लंबाई पुड़ा होने तक बुन लेंगे इसके बाद स्लिप्स बनाएंगे स्लिप्स में मैंने यहां पर 36 फंदे लिया हैं और जैसे एक सीधा और एक उल्टा करते हुए बॉर्डर को बुने थे उसी तरह से दो स्लाई तक एक उल्टा और एक सीधा बुन लेंगे यह दो स्लाई पुड़ा हो चुका है अब इसके बाद 10 स्लाई तक दोनों तरफ से सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे दस स्लाई के बाद फिर दोनों तरफ एक एक फंदे बढ़ाएंगे यहां देखिए यह दस स्लाई पुड़ा हो चुका है एक दो तीन चार पांच यह पांच स्लाई ने दिख रही है अब इसके बाद फंदे इसमें बढ़ाएंगे पहला फंदा उतार लेंगे उसके बाद देखिए यह जो फंदा है सेकेंड वाला इसके नीचे वाले फंदे को उठा कर एक उल्टा फंदा बुनेंगे फिर इस फंदे को भी बुन लेंगे तो एक फंदा बढ़ जाएगा पूरी स्लाई बुन लेंगे उसके बाद जब दो फंदे रह जाएंगे फिर उस किनारे भी इसी तरह से एक फंदे बढ़ा लेंगे हर दस लाई के बाद दोनों तरफ एक एक फंदे बढ़ाएंगे यह किनारे में भी देखिए यह नीचे वाले फंदे को इस तरह से उठाएंगे खीच करके और इसमें एक फंदा बना लेंगे, उल्टा बुनेंगे, फिर उस फंदे को भी बुन लेंगे, तो एक फंदा इधर बढ़ गया और एक फंदा इस साइड बढ़ गया, किनारे के फंदे को सीधा बुन लेंगे, इस तरह से दो फंदे बढ़ चुके हैं इसमें, द आप 26 फंधे हो जाएंगे उसके बाद इसकी कटिंग करेंगे इसमें दोनों तरफ मेंने एक-ईक फंधे बढ़ाते हुए और 46 फंधे हो चुके हैं इसे देखिया किस तरह से घताएंगे सबसे पहले 2 फंधे का एक फंधा करते हुए चार फंदे घटा लेंगे, ये तीन फंदे घट चुके हैं, एक और फंदा घटा लेंगे, ये चार फंदा घट चुका है, फिर पूरी स्लाई उल्टा बून लेंगे इस तरफ जैसे चार फंदे घटा थें, इधर भी दो फंदे का एक फंदा करते हुए चार फंदे घटा लेंगे ये चार फंदे घट चुके हैं, अब फिर पूरी स्लाई उल्टा बून लेंगे किनारे के फंदे को उतार लेंगे, अब यहाँ पर दो फंदे घटाएंगे कि दो फंदे का एक फंदा करते हुए एक उल्टा फंदा बून लेंगे, तो दो फंदे घट गया, अब पूरी स्लाई बून लेंगे उस तरब भी दो फंदे घटा लेंगे, दो फंदे का एक फंदा करते हुए, दो फंदे घटा लेंगे, फिर पूरी स्लाई बून लेंगे अब एक एक फंदे घटाने हैं, पहला फंदा उतारेंगे, और दो फंदे का एक उल्टा फंदा कर लेंगे, पहले चार और दो फंदे घटाया हैं, उसके बाद पहला फंदा उतारने के बाद दो फंदे का एक उल्टा फंदा बूनेंगे फिर पूरी सलाई बून लेंगे जब तीन फंदे रह जाएंगे तब फिर दो फंदे का एक फंदा उस तरब भी घटाएंगे ये तीन फंदे रह गए हैं इसे दो फंदे का एक फंदा करते वे घटा देंगे किनारे का फंदा सीधा बूनेंगे नेक्स्ट रो में रॉंग साइट से फंदा घटाना नहीं है, फंदे एक स्लाइ में ही घटाएंगे, दूसरी स्लाइ पूरे उल्टा बुन लेंगे, केवल किनारे के फंदे को सिधा बुनना है, इस स्लाइ में फंदे को घटाना या बढ़ाना नहीं है, देखिए अब फिर न लाई बुन लेंगे, दो फंदे का एक उल्टा फंदा बुनेंगे, सीधा बुनेंगे, फंदे घटाना बाढ़ना नहीं, फंदे एक ही साइड घटाएंगे, इसी तरह से घटाते हुए दोनों तरफंदे एक एक फंदे देखिंए, इसमें मैंने दोनों तरफ एक एक फंदे घटाए हैं और यहां पे जब बाड़ा फंदे रह गया हैं फिर सभी फंदों को बंद कर देते हैं इसमें सभी फंदों को घटान बंद करने के बाद अब यहां पे बाड़ा फंदे बचे हैं इन बाड़ा फंदों को एक साथ इस तरह से दो फंदे का एक फंदा करते हुए बंद कर देंगे इसी तरह का दूसरा पार्ट भी बना लेंगे यह बैक पार्ट है और यह फ्रंट पार्ट है इसके अकंदे की स्लाई करेंगे यह देखिए यह दोनों का बीच में सीधी साइड है और यह रॉंग साइड है रॉंग साइड को इस तरह से दोनो पार्ट को रख लेंगे और बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को मिला करके इस तरह से जो बारा-वारा फंदे हैं दोनों का एक एक फंदा ले करके एक उल्टा फंदा बुनेंगे फिर से इस फंदे को इस लाई पे डालेंगे और दो फंदे का एक फंदा कर देंगे और उपर से फंदे को गिरा देंगे फिर से उसी तरह से दो फंदे का एक फंदा करेंगे और उपर से फंदे को गिरा देंगे दोनों सलाई के एक एक फंदे को लेते हुए उल्टा बुनेंगे दो फंदे का एक फंदा और फिर इस फंदे को उपर से गिरा देंगे फिर से इस स्लाई के फंदे को दोनों को एक पे डालेंगे और इन दो फंदों को मिला करके एक उल्टा फंदा बुन लेंगे उपर से फंदे को गिरा देंगे यहां भी उसी तरह से करना है इस फंदे को इस स्लाई पे डालेंगे और दो फंदे का एक फंदा कर देंगे फिर फंदे को उपर से गिरा देंगे इसी तरह से बंद करते हुए इन 12 फंदों को बंद कर देंगे इस तरफ के कंधे को भी इसी तरह से जोड लेंगे यह देखिए मैंने इसे जोड लिया है अब यह इसका स्लिप्स की सिलाई कर लेंगे इसके बाद इसमें गले का कॉलर बनाएंगे कॉलर बनाने के लिए देखिए मैंने इसमें 20 फंदे लिए है और चार स्लाई तक जैसे नॉर्मल सीधा और उल्टा बुनते हैं उसी तरह से बुनते हुए इसे पुड़ा कर लेंगे सीधी साइड से सीधा फर्स्ट रो सीधा बुनेंगे सेकेंड रो उल्टा फिर थर्ड रो सीधा और फोर्थ रो उल्टा बुनेंगे उसके बाद यह फिप्त रो है फिप्त रो में अब सभी फंदों को उल्टा बुन लेना है शेक्स रो में सभी फंदों को सीधा बुनेंगे अब इस तरफ केवल सीधा दिखेगा सेवेंथ रो है सभी फंदों को उल्टा बुनना है एर्थ रो में अब सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे नाइन्थ रो में फॉर्स्ट रो की तरह ही सभी फंदों को सीधा बुनेंगे यह दिकि ए चार्च लाई तक यह उल्टा उल्टा दिख रहा है और इस साइड से सीधा दिखेगा अब फिर चार्च लाई इसी तरह से जैसे फर्स्ट रो से फोर्थ रो तक बुने है उसी तरह बुनेंगे 9th row में 1st row की तरह ही सभी फंदों को सिधा बूनेंगे फिर 10th row में सभी फंदों को उल्टा बून लेना है जैसे इसे बनाए थे 11th row सिधा बूनेंगे और 12th row फिर उल्टा बून लेंगे इसी तरह से देखे, यह जैसे उल्टा लाइन देख रहा है, उसी तरह यहां उपर में चार स्वाइग तक उल्टा-उल्टा दिखेगा, उसके बाद फिर सीधा बुनेंगे, फिप्ट रो से एर्थ January तक जैसे बुनें हैं उसी तरह से इस चार-चार स्लाई के पैटर्न है इसको रिपीट करते हुए कॉलर को बना लेंगे यह गले का जो साइज है इसके जस्ट डवल इसको भूनेंगे अब इसकी स्लाई कर लेंगे स्लाई करने में ध्यान रखना है की दोनों तरफ देखिए इस लाइन को मिलाते हुए कि इस तरह से स्लाई करेंगे इसके किनारे का एक फंदा इस तरह से इसी तरह से मिलाते हुए सेगें रो है इसे किनारे का फंदा इस तरह से फिर यहां देखिए इसके सामने में यह जो चोटी वाला फंदा है उसके बगल में स्लाइडर स्वी डालेंगे और इसी तरह से इसकी स्लाइड कर लेंगे इसी तरह से मिलाते हुए स्वेटर की सिलाई कर लेंगे ये देखिए इसमें मैंने स्लिप्स भी लगा लिया है अब ये फ्रोग पूरा हो चुका है इसमें अब कॉलर की सिलाई करेंगे कॉलर की सिलाई इसमें देखिए मैंने जो कॉलर का ये लेंद्ध रखा ही ये ज़स्ट डॉवल है इसमें लगभग जो उल्टा-उल्टा दिख रहा है ये लगभग 30 तेक मैंने इसमें लिया है इसमें सीधा जो डिजाइन है इसे काउंट नहीं करेंगे सिर्फ उल्टा उल्टा जो है इसे ही काउंट करेंगे और इस तरह से 30 लाइन जो यह उल्टा उल्टा दिख रहा है ये 30 लाइन बना लेंगे और फिर इसे मिलाते हुए इसकी स्लाई कर लेंगे दिखिए सिलाई करने में ध्यान रखना है, इस तरह से इसकी सिलाई करेंगे, इसे बिल्कुल चून जैसे लगाए जाता है, उसी तरह से इसकी सिलाई करेंगे, इसे टाइट करके नहीं सिलेंगे, जैसे चून बनाते हैं फ्रोक में, उसी तरह से बनाते हुए इसकी सिलाई कर लेनी है, इसकी सिलाई मैंने कर ली है, अब एक पॉम पॉम या मैं यहाँ पर फ्लावर अटेच कर रही हूँ, इस तरह से बना करके, आप चाहें तो इसको डेकोरेट करने के लिए, एक पॉम पॉम बना करके, यहाँ पर लगा सकते हैं, उम्मीद करते हैं कि यह डिजाइन आपनों को पसंद आएगा, वीडियो कैसा लगा, कमेंट सेक्षन में ज़रूर लिखिए, एदी आपनों को यह वीडियो पसंद आए, तो इसे लाइक करें, सेर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद। धन्यवाद।